सर वो OTP वेगरे रहने दो, आप ज़रा बताना कितना फेर दिखा रहा है? ताड़े 400 रुपए, आपको डिरेट छोड़ देता हूँ, आप सिर्फ साड़े 300 देना आप भी याद रखना, गलती से भी Ola Uber में ओफलाइन ट्रैवल मत करना प्रॉपरली OTP डालके, कैब सर्विस के थुरू ही जाना इसके पीछ दो रीजन्स है, सबसे पहला रीजन है सेफटी, अगर आप ओफलाइन जाते हो तो कोई भी आपके राइड को ट्रैक नहीं कर सकता Ola Uber दोनों आपको ride share करने का option देते हैं, जहाँ आप अपने family members को ride share करके बता सकते हो कि मैं यहाँ से यहाँ जा रहा हूँ और यह मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि 2017 और 2018 के बीज में CNN के एक report के हिसाब से there were 5,981 sexual assault instances in Uber and Lyft और यह data तो US की है, imagine कीजिए इंडिया में क्या हो सकता है हाँ यह बात है कि ज्यादातर लोग अच्छे होते हैं, Uber Ola is generally safe लेकिन why take the chance और दूसरा reason है कि इस सारी services एक market maker का काम करती हैं उस driver को आपके existence का पता भी नहीं चलता अगर आप आप से booking ना करते तो तो आपको ऐसा नहीं लगता इन सारे services को उनका cut मिलना सही चीज है इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ share करो